Hello students, myself Vishvajeet Chhatwani. I am a chartered accountant and assistant professor in government college. RPSC का जो स्कूल लेक्चरर एग्ज़ाम 2022 होने वाला है, हम उसकी लगातार तैयारी कर रहे हैं। लगातार मैं MCQ videos बना रहा हूँ और आज जो हम टॉपिक कवर करेंगे वो है Indian Contract Act 1872। तो उसके बहुत बेसिक बेसिक मैंने कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं, आप उनको करके देखिए कितने आप कर पाते हैं। सॉल्यूशन सुनिए, शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है मैच the following agreement. अब आपको सामने अग्रीमेंट में देखना है कि अग्रीमेंट क्या होता है। तो आप जानते हैं ऑफर प्लस एक्सेप्टेंस, ये होता है अग्रीमेंट। आप चारों ऑप्शन देख लेंगे वैसे तो, पर ऑफर और एक्सेप्टेंस को अग्रीमेंट कहते हैं। ठहराव बराबर होता है प्रस्ताव प्लस स्वीकृति। उसके बाद है कॉन्ट्रैक्ट। हम जानते हैं कि एग्रीमेंट अगर एनफोर्सिएबल है, अग्रीमेंट को अगर आप कानूनी तौर से लागू कर सकते हो तो वो कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। तो कॉन्ट्रैक्ट का मतलब होता है अग्रीमेंट प्लस एनफोर्सिएबिलिटी की प्रवर्तनीयता। ठहराव की जगह समझौता शब्द भी आता है। उसके बाद है जस इन पर्सनम। आपको पता है कानून आपको दो तरह के अधिकार देता है, एक तो पूरे संसार के विरुद्ध और एक किसी व्यक्ति के विरुद्ध। तो जो व्यक्ति के विरुद्ध अधिकार होते हैं उनको अपन बोलते हैं व्यक्ति लक्षी अधिकार, जस इन पर्सोनम। जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है वो आपको लोकलक्षी अधिकार नहीं देता। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट पूरी दुनिया के अगेंस्ट आपको राइट नहीं देता, वो किसी पर्टिकुलर पर्सन के अगेंस्ट राइट देता है जिसके साथ आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है। तो जस्ट इन पर्सन का मतलब है एक विशिष्ट व्यक्ति के खिलाफ अधिकार, right against a specific person. तो ये आपको याद करना है, ठीक है सर। और कंसेंसस एड इडेम, इसका मतलब होता है किसी एक बात पे एक भाव के साथ राजी होना। जो मैं समझ रहा हूँ वही आप समझें, मतैक्यता बोलते हैं इसको। कंसेंसस एक बात पर एक भाव से सहमत होना। तो इसके लिए इंग्लिश में वर्ड है agreed upon something, same thing in same sense. अगर आपने इसको देखा तो देखिए सबसे पहले आपका एक जो है वो जाके सी के साथ मैच हुआ, और जो दो है वो जाके आपका डी के साथ मैच हुआ, एंड सो ऑन। तो ये आपके सामने ऑप्शन आए, पहले के साथ सी, दूसरे के साथ डी और तीसरे के साथ ए। चौथा तो फिर बचा हुआ वैसे ही अंडरस्टूड हो जाता है। तो पहले के साथ सी आ रहा है बी में और सी में, दूसरे के साथ डी चाहिए वो भी आ रहा है, तीसरे के साथ ए चाहिए वो यहाँ है। तो सर इसका आप सी आंसर लगेगा, ठीक है सर। चलिए देखते हैं।
The Indian Contract Act 1872 is passed by. अब ये जो अनुबंध अधिनियम है ये किसने पास किया था? तो सर ये भारतीय संसद ने ही पास किया था, कोलकाता संसद ने पास किया था। हो सकता है हमें लगता हो कि उस समय तो ब्रिटिश गवर्नमेंट थी तो ब्रिटिश पार्लियामेंट, लेकिन ये ऐसा एक्ट नहीं है जो वहाँ की पार्लियामेंट ने पास किया हो, ये भारतीय संसद में ही पास हुआ था और कोलकाता संसद में ये पास हुआ था। तो इसका आंसर ए रहने वाला है, इंडियन पार्लियामेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, a jus in personam means a right against. हालांकि ये फर्स्ट क्वेश्चन में आ गया है, jus in personam means a right against a specific thing नहीं, अ स्पेसिफिक पर्सन यस। व्यक्ति लक्ष्य अधिकार जो होते हैं, व्यक्ति लक्ष्य अधिकार में आपका अधिकार किसी विशिष्ट व्यक्ति के खिलाफ होता है। सपोज कीजिए कि आपने बी के साथ कोई अग्रीमेंट किया, बाद में बी हो सकता है कोई नाटक करता है या आनाकानी करता है, तो जो आपके जो भी अधिकार हैं वो आपके बी के विरुद्ध होंगे। आप उन अधिकारों के लिए न्यायालय तक में भी जा सकते हो, लेकिन अगर आपने कॉन्ट्रैक्ट बी के साथ किया था तो आप झगड़ा सी के साथ नहीं कर सकते। आपने बी के साथ अनुबंध किया तो जो भी अधिकार या दायित्व है वो बी के प्रति हैं आपके, वो पूरी दुनिया के प्रति नहीं है। Next is an agreement with a party who is not competent to contract is. अगर आपने अनुबंध किसी एक ऐसे व्यक्ति के साथ किया, अग्रीमेंट यानी ठहराव, अगर आपने ठहराव जो है वो किसी ऐसे व्यक्ति के साथ किया जो सक्षम ही नहीं है, तो फिर अनुबंध आपका व्यर्थ हो जाएगा। व्यर्थ भी बोलते हैं, शून्य बोलते हैं, अंग्रेजी में वर्ड बोलते हैं। अनुबंध ऐसा आपको करना ही नहीं चाहिए था। जो पार्टी समझ लीजिए या तो माइनर है, ठीक है, या पार्टी ऐसी है जो अनसाउंड माइंड की है, या एक ऐसी पार्टी है जिसे कानूनन डिस्क्वालीफाई किया हुआ है, तो कोई तुक नहीं है ऐसी पार्टी के साथ अनुबंध करने का। अगर आप कर भी लेंगे तो उसे व्यर्थ ही माना जाएगा, कोर्ट की नज़र में उसकी कोई वैलिडिटी नहीं है। सर पांचवा question, which of the following statement is true. इनमें से क्या सही है? An agreement is an unaccepted proposal, तो ये गलत हो गया सर। देखिए अग्रीमेंट तो वो होता है जहाँ पे एक ऑफर हो और एक एक्सेप्टेंस हो। किसी ने प्रपोजल, ऑफर या प्रपोजल रखा हो, किसी ने प्रस्ताव रखा हो और फिर सामने वाले ने उसके ऊपर स्वीकृति दी हो। तो प्रस्ताव और स्वीकृति जब ये दोनों मिल जाते हैं तब जाके अग्रीमेंट बनता है। अगर प्रपोजल अनएक्सेप्टेड हो गया, रिजेक्ट हो गया, तो वो अग्रीमेंट नहीं बन सकता। तो पहला स्टेटमेंट गलत है। An agreement enforceable by law is a contract. एक ऐसा ठहराव जो कानूनी तौर से प्रवर्तनीय हो वो ही अनुबंध होता है। बिल्कुल ठीक है सर। हमें पता है कि पहले अग्रीमेंट होता है, अग्रीमेंट होना चाहिए, और अग्रीमेंट अगर ऐसा है जो एनफोर्सिएबल है, जिसे कानूनी रूप से लागू किया जा सकता है, तो वो कॉन्ट्रैक्ट बनता है। सेकंड स्टेटमेंट ट्रू है। An agreement can only consist of an offer. नहीं, केवल ऑफर होने से अग्रीमेंट नहीं बनता। अग्रीमेंट होने के लिए पहले एक जना ऑफर करेगा और दूसरा उस पर अपनी हाँ भरेगा, एक्सेप्टेंस देगा, तो ही बात बनेगी, ठीक है। और an agreement can only consist of an acceptance, केवल स्वीकृति होने से भी काम नहीं चलेगा। तो बाकी सारे रॉन्ग है सर, सेकंड सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन आने वाला है कि which of the following is true, इनमें से क्या सही है? ऑल अग्रीमेंट्स are contract, सारे ठहराव कॉन्ट्रैक्ट होते हैं। नहीं, देखिए ठहराव कई तरह के होते हैं, सामाजिक ठहराव, राजनैतिक ठहराव, धार्मिक ठहराव, तो वो सब के सब कॉन्ट्रैक्ट नहीं होते। All contracts are agreement, yes. देखिए अग्रीमेंट होना प्री कंडीशन है, प्री रिक्विजिट है, ठीक है, ये पूर्व आवश्यकता है। पहले अनुबंध होगा, पहले ठहराव होगा तो ही वो अनुबंध में कन्वर्ट हो सकता है, ठीक है। पहले ठहराव तो होना ज़रूरी है, उसके अंदर कानूनी रूप से वो प्रवर्तनीय होगा तो वो अनुबंध का रूप धारण करेगा। तो जो अनुबंध है वो ठहराव तो अवश्य रूप से है, तो ये बात सेकंड वाली सही लिखी है। और accepted offer is known as counter offer, नहीं, काउंटर ऑफर तो ये होता है कि जैसे एक व्यक्ति ने एक ऑफर रखा और बी व्यक्ति ने उसमें कंडीशन लगा दी। जैसे ए व्यक्ति ने कहा कि मैं अपनी कार 2 लाख रुपए में बेचना चाहता हूँ और बी ने कह दिया मैं 2 लाख रुपए में लेने को तैयार हूँ लेकिन मैं 50-50 हज़ार रुपये करके दूंगा, तो उसने काउंटर ऑफर रख दिया। तो एक्सेप्टेड ऑफर नहीं है, एक्सेप्टेड ऑफर को काउंटर ऑफर नहीं बोलते। और set of promises are contract, ये भी गलत है। जहाँ प्रॉमिस होता है या प्रॉमिसेस का सेट होता है जो एक दूसरे के लिए कंसीडरेशन बनाते हैं, उसे हम अग्रीमेंट कहते हैं। मतलब वचन, वचन तथा वचनों का समुच्चय, वचन व वचनों का समुच्चय जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल का निर्माण करते हैं वो ठहराव होता है। तो ये गलत है, है ना। कि रियल लाइफ में क्या होता है, अपन ठहराव और अनुबंध इनको एक ही बात मान लेते हैं, लेकिन कानूनी दृष्टि में ठहराव और अनुबंध बहुत अलग अलग चीज़ें हैं। तो ये जो परिभाषा दी है ये वाली इसकी है, तो मतलब ये गलत परिभाषा दी रखी है। तो इनमें से सही तो फिर बी ही हुआ, केवल बी सही है, बाकी सारे ही गलत हैं। Seventh question, an agreement enforceable by law under the Indian Contract Act 1872 may be in writing, in oral, both A and B, either A और बी। देखिए ये कहीं ज़रूरी नहीं है कि अग्रीमेंट आपका राइटिंग में ही होना चाहिए, वो ओरल भी हो सकता है। अब ये बात चलो बच्चे को पता है, स्टूडेंट को पता है कि अग्रीमेंट राइटिंग या ओरल कैसे भी हो सकता है। अब प्रॉब्लम क्या है कि वो फिर लेते हैं कि सी ऑप्शन लें या डी लें, कि दोनों हो सकते हैं। देखिए जब आप सी ऑप्शन लेते हैं, सी ऑप्शन का मतलब होता है कि दोनों होना चाहिए, वो राइटिंग में भी होना चाहिए और वो ओरल भी होना चाहिए। जबकि नियम यह है कि वो राइटिंग में होगा तो भी चलेगा या ओरल होगा, मौखिक होगा तो भी चलेगा। तो इसका आंसर डी देना चाहिए। तो कई बार अपन क्या है, सिली मिस्टेक कर देते हैं, दोनों का मतलब होता है दोनों होना ज़रूरी है, जबकि इसका आंसर है ए हो तो भी चलेगा या बी हो तो भी चलेगा, लिखित हो या मौखिक हो। ठीक है, आसान बात है पर मुझे लगा एक बार बता देनी चाहिए। ठीक है, next is a proposal when accepted becomes a, एक प्रपोजल जब एक्सेप्ट हो जाता है तो बन जाता है प्रॉमिस। तो ये लाइन तो सर आपको याद ही कर लेनी है कि एक ऑफर, देखिए पहली बात तो आप ये समझ लीजिए कि प्रपोजल और ऑफर ये दोनों तो एक ही बात है और ये 2A में डिफाइन किए गए हैं, और जो प्रॉमिस है, ठीक है, वो प्रॉमिस जो है वो 2B में डिफाइन किया गया है, और उसका मतलब ये है कि एक प्रपोजल जब एक्सेप्ट हो जाता है तो वो बन जाता है प्रॉमिस। ठीक है, एक्सेप्टेंस अलग ही चीज़ है, कॉन्ट्रैक्ट अलग ही चीज़ है। इसका आंसर सी रहने वाला है, एट्थ का आंसर सी रहेगा। नाइन्थ क्वेश्चन है, agreement is defined in section dash dash of the contract act. Agreement को किस सेक्शन में डिफाइन किया गया है? तो देखिए सर एक आध दो क्वेश्चन तो आपको सेक्शन से रिलेटेड मिल सकते हैं। तो अग्रीमेंट डिफाइन किया गया है 2E में। हाँ सर, दो सेक्शन आपको बहुत अच्छे याद रखने हैं, एक तो 2E जिसमें अग्रीमेंट को डिफाइन किया गया है, और एक आपको याद रखना है 2H जिसमें कॉन्ट्रैक्ट को डिफाइन किया गया है। तो ये दो आप अच्छे से याद कर लीजिएगा। और 2C में वैसे बताया गया है कि प्रॉमिसर कौन होगा, तो जो ऑफ़र देता है और बाद में जिसका ऑफ़र एक्सेप्ट हो जाता है तो वो पर्सन प्रॉमिसर बन जाता है, और जो बंदा ये प्रॉमिस देता है, एक्सेप्टेंस देता है, वो प्रॉमिसी बन जाएगा। इसके बाद ये है कि 2G क्या है, तो आप जैसे आप याद कर लीजिए कि 2G से आप जैसे गंदा याद रख लीजिए, तो एक अग्रीमेंट ऐसा जो वॉइड है, जो कानूनन ठहरता नहीं है, वो आपका वॉइड अग्रीमेंट होता है।
और रहा 2I, तो ये होता है आपका वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट। एक ऐसा कॉन्ट्रैक्ट जो समझो ज़बरदस्ती करने की कोशिश की गई है या किसी को बेवकूफ़ बना के करने की कोशिश की गई है, वो अपन आगे और भी क्वेश्चंस करेंगे, जिसको अपन व्यर्थनीय ठहराव बोलते हैं, जहाँ किसी को डरा धमका के या बहला फुसला के या धोखे में रखकर उससे उसकी एक्सेप्टेंस ली जाती है, तो वो आपका वॉइडेबल कॉन्ट्रैक्ट होता है। ठीक है सर। तो अभी तो क्वेश्चन ये था कि अग्रीमेंट किस में डिफाइन किया गया है, तो सर वो 2E में डिफाइन किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अ कॉन्ट्रैक्ट is, तो बहुत आसान है कि कॉन्ट्रैक्ट क्या है, अग्रीमेंट प्लस एनफोर्सिबिलिटी। अगर ये हो तो वो आपका कॉन्ट्रैक्ट हो जाता है। बाकी ऑप्शन भले आप देख लीजिए, पर जिसमें ठहराव हो और ठहराव के बाद प्रवर्तनीयता हो, that is उसे कानूनी रूप से लागू किया जा सकता है, वही कॉन्ट्रैक्ट कहलाता है। और ये 2H में डिफाइन किया गया है, स्मॉल h। तो सर यूट्यूब पे जो आप वीडियोस देख रहे हैं वो करीबन 100 टोटली आपको अवेलेबल होंगे, पूरे फ्रीली अवेलेबल होंगे। लेकिन आप भी ये समझ रहे हैं कि ये केवल MCQ questions हैं, इनमें से कुछ क्वेश्चंस आ सकते हैं, लेकिन सब कुछ तो इसमें से नहीं आएगा। सिलेबस तो आप जानते हैं बहुत वास्ट है। तो मैंने एक पूरा कोर्स डिज़ाइन किया है और वो हमारे Commerce point ऐप पे अवेलेबल है। आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हैं। उसके अंदर क्या क्या कंटेंट है मैं आपको एक ब्रीफ आइडिया देता हूँ। उसमें हमने करीबन 300 MCQ videos बनाए हैं, जैसे 100 अवेलेबल हैं यूट्यूब पे, इसके अलावा भी 200 MCQ videos और हैं, ताकि आपको क्वेश्चन लगाने की और अप्रोच ज़्यादा बेटर तरीके से क्लियर हो। इसके अलावा 3 थ्योरी वीडियोज़ हैं। देखिए सर, आप यूँ समझिए कि आपका मोटा मोटा सिलेबस जो है उससे अगर अपन छोटे छोटे 100 टॉपिक्स में डिवाइड करें, 100 चैप्टर्स में डिवाइड करें, तो एटलीस्ट एक चैप्टर को समझाने के लिए 4 या 5 क्लासेस की ज़रूरत होती है। उसमें नोट्स, डिफरेंसेस सारे आ जाते हैं। तो वो करीबन हमने 500 वीडियोस में कवर किए हैं, करीबन आधे घंटे की लेंथ के होते हैं। इसके अलावा जो क्वेश्चन आप देखिए, आप टीचर बन गए तो प्रैक्टिकली तो आपको क्वेश्चन बोर्ड पे ही कराने हैं, तो वो हमने 200 वीडियो शूट किए हैं जिसमें क्वेश्चंस को प्रैक्टिकली कैसे सॉल्व किया जाता है। अगेन जब क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो उसमें नियम और सब कुछ आपके सामने आएगा। आपका 30 मार्क्स का एजुकेशन साइकोलॉजी भी है, उसके भी 50 वीडियोस हमने इनकॉर्पोरेट किए हैं ताकि आपको एक रफ आइडिया तो लग जाए। मैं नहीं कहता 50 वीडियो से पूरा ही साइकोलॉजी हो जाएगा, बट आपको एक रफ अप्रोच तो आ जाएगा कि कैसे एजुकेशन साइकोलॉजी को पढ़ा जाता है। इसके अलावा मेन जो मैं मानता हूँ फीचर है कि हम डेली 40 मिनट का, पौन घंटे का लाइव क्लास लेंगे और 15 फरवरी से स्टार्ट होने जा रहे हैं। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो नीचे जो गूगल फॉर्म दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, वो आप भर सकते हैं, या आप मुझे इस नंबर पर व्हाट्सएप कर सकते हैं जो स्क्रीन पे आ रहा है। और <clears throat> अगर आप 15 फरवरी के बाद भी अगर ज्वाइन करते हैं, जब भी ज्वाइन करते हैं, तो ये सारी रिकॉर्डेड फॉर्म में आपको मिलेगी। जो डेली क्लास होगा, क्लास के बाद वो रिकॉर्ड हो जाएगा और अपने वो ऐप पे चला जाएगा। ठीक है सर। इसके बाद अगर हम बात करें तो ये जो वीडियो पार्ट है वो है, और मैं कुछ और फीचर्स आपको बता देता हूँ। आप एक महीने तक के ट्रायल क्लासेस फ्रीली ले सकते हैं, क्योंकि एक बार के लिए ट्रस्ट कर पाना बड़ा मुश्किल होता है कि आप इतना सब कंटेंट देंगे क्या और आप अच्छा ही इतना ही अच्छा लगातार पढ़ाते रहेंगे क्या। तो बिल्कुल सर, आप एक महीने का फ्री ट्रायल क्लासेस ले सकते हैं ताकि आपको कंसिस्टेंसी लेवल पता लग जाए। मैं डुअल लैंग्वेज यूज़ करूँगा, जैसे हिंदी अंग्रेज़ी दोनों भाषाओं का प्रयोग करूँगा, जो कि आसान से होंगे, तो आप आराम से चीज़ों को बेटर वे में समझ पाएंगे। दोनों ही भाषाएं आनी चाहिए, मैं मानता हूँ। क्लासेस डेली लाइव होंगी, बता ही दिया, रिकॉर्डिंग दी जाएंगी, ठीक है। एक आपके लिए इंस्टॉलमेंट फीस फैसिलिटी भी है। कोर्स का रेट वैसे तो बहुत ही नॉमिनल रखा है, आप उसे देख सकते हैं ऐप पे जाके। फिर भी उसके बावजूद भी मैंने उसे बहुत छोटे छोटे 300-400 रुपये के इंस्टॉलमेंट में ब्रेकअप भी किया है। तो इन केस की अगर आपको लगे कि सर हमने ले लिया और हमें बाद में अच्छा नहीं लगा तो कोई बात नहीं, आप एक 300-400 रुपये खर्च कीजिए, में आप देखिए कि आपको क्या कंटेंट मिल रहा है और आपके लिए वो कितना यूज़फुल है। अच्छा लगे तो कंटिन्यू कीजिए और नहीं लगे तो 300-400 रुपये का घाटा खा लीजिएगा, ठीक है। इतना कोई बड़ा घाटा नहीं है। अगर एक अपन एक समथिंग 50,000 प्लस रुपये मंथली की जॉब के लिए जा रहे हों और एक 4-5 हज़ार का कोर्स है तो वो अपन बहुत आराम से कर सकते हैं, और वो भी अपने को इंस्टॉलमेंट में देने हैं। तो इससे तो खैर I don't think कि कुछ सस्ता होगा, या अगर सस्ता होगा तो इतना कंटेंट मैं नहीं मानता होगा। और डाउट क्लियरेंस के लिए अपन एक टेलीग्राम ग्रुप क्रिएट कर लेंगे, जैसे जैसे स्टूडेंट्स ज्वाइन होंगे तो अपन एक टेलीग्राम ग्रुप डेडिकेटेडली इसीलिए बनाएंगे जिसमें स्टूडेंट अपने डाउट्स पुटअप करेंगे और मैं या बाकी अदर स्टूडेंट होंगे वो उनको सॉल्व करेंगे। तो तरह का रहेगा सर। इसके अलावा 10,000 MCQs आपको PDF format में दिए जाएंगे, और लास्ट में जब एग्ज़ाम्स ऑलमोस्ट आने वाले होंगे या 3 महीने करीबन बचे होंगे तो 50 Sample Papers अपलोड किए जाएंगे जिनको आप लगा के आप अपनी तैयारी देख सकेंगे। तो ये सब आपको उस कोर्स में मिलेगा, तो देख सकते हैं। Thank you. आगे अभी क्वेश्चन और बाकी हैं उनको करेंगे। है question, which of the following legal statement is incorrect. आपको इसमें से इनकरेक्ट आइडेंटिफाई करना है। इसका पहला मतलब ये होता है कि अगर आप इनकरेक्ट को आइडेंटिफाई कर रहे हो तो मतलब बाकी 3 करेक्ट है। तो a proposal when accepted becomes a promise, एक प्रस्ताव जब स्वीकार कर लिया जाता है तो वचन बन जाता है, ये बिल्कुल सही बात है। ऑल अग्रीमेंट्स are contract, ये बात सही नहीं है, वैसे भी सही नहीं है, लेकिन इसमें पूरी बात ये होती है कि सारे अग्रीमेंट कॉन्ट्रैक्ट माने जाते हैं अगर वो पक्षकारों ने स्वतंत्र सहमति से किए हों, कानूनी लागू किए जाने योग्य हों, पक्षकार सक्षम हों, ठीक है। उसमें मतलब जो सेक्शन 10 है उसमें पूरा बता रखा है, कंडीशंस बता रखी हैं कि एक अग्रीमेंट के कॉन्ट्रैक्ट हो जाने के लिए क्या क्या कंडीशंस पूरी करनी पड़ेगी। तो ये 10वां, ये जो सेकंड लिखा है पूरा सही नहीं लिखा है। An agreement enforceable by law is a contract, बिल्कुल सही बात है।
और every promise and every set of promises forming the consideration for each other is an agreement. ठीक है, प्रत्येक वचन और वचनों का एक समूह या समुच्चय जो एक दूसरे के लिए प्रतिफल का निर्माण करे वो एक समझौता है। बिल्कुल सही बात है। तो सेक्शंस भी पास में देख लीजिएगा, न केवल जो स्टेटमेंट दी हुई है लीगल स्टेटमेंट है तो फिर उसकी धारा भी सही होनी चाहिए। तो ये 2E में डिफाइन किया गया है ठहराव को, ठहराव या समझौता, और 2H में डिफाइन किया गया है अनुबंध या कॉन्ट्रैक्ट को। और ये जो लिखा है ये पूरी बात नहीं लिखी हुई है, इसलिए इसे रॉन्ग माना जाएगा। ठीक है सर। और the Indian Contract Act 1872 came into operation on and from, तो सर ये सितंबर 1872 से लागू हुआ है। तो प्लीज़ 1972 मत समझ लीजिएगा, ये 1972 नहीं है, ये बहुत पुराना एक्ट है, ये 1872 का एक्ट है और इतना रेलेवेंट है कि आज भी बना हुआ है। इसके बहुत सारे प्रोविजंस आज भी लागू हैं और बहुत अच्छे से लागू हैं। तो 1 सितंबर 1872 से ये पूरे देश में लागू हुआ है। ठीक है, पहले ये जम्मू एंड कश्मीर को छोड़कर लागू हुआ था, अब तो ये पूरे देश में ही लागू है। 13वां क्वेश्चन कहता है match the following, section 2I, section 2J, section 2H, section 10। देखिए अगर आपको पूरे सारे नहीं भी आते तो आप थोड़े से भी काम चला सकते हैं। जैसे सेक्शन 10 जो होता है वो बताता है कि अनुबंध के अनिवार्य तत्व कौन कौन से हैं, एसेंशियल एलिमेंट्स कौन कौन से हैं, यानी एक अग्रीमेंट की एनफोर्सिबिलिटी के लिए क्या क्या कंडीशंस हैं कि दो पार्टीज होनी चाहिए, फ्री कंसेंट होना चाहिए, कंसेंसस होना चाहिए, <clears throat> पक्षकार सक्षम होने चाहिए। ठीक है, तो ये सेक्शन 10 तो उन कंडीशंस को बताता है। इसके बाद अगर 2H कहें तो जैसे मैंने अभी कहा कि 2H तो आप याद ही कर लीजिए कि 2H contract का सेक्शन है। मैं देखता हूँ इससे काम चल जाता है क्या। चौथा जाके मैच हुआ है A से, तो ये वाला बन रहा है और ये वाला बन रहा है, और इसके अलावा थर्ड जाके मैच हुआ है D से, थर्ड जाके मैच हुआ है D से, तो यानी A और C में टाइट कॉल है। अभी तक जो मेरे दो मैच हुए हैं वो सेम मैच हो गए हैं। इसके बाद जो आई है, आई से समथिंग आप ये याद रख लीजिए वॉइडेबल। कैसे याद करेंगे, ये वाले आई से, बीच वाले आई से वॉइडेबल, मतलब ऐसे कॉन्ट्रैक्ट जो सामने वाले को आपने डरा धमका के या जोर ज़बरदस्ती या बहला फुसला के उससे अग्रीमेंट आपने कराया है तो वो वॉइडेबल हो जाता है। तो फिर लास्ट जो बचता है, तो फर्स्ट आपका बी के साथ जाके मैच हुआ, फर्स्ट आपका बी के साथ मैच हुआ, तो ये आपका आंसर लग रहा है।
और फिर सेकंड ऑटोमेटिक मैच हो जाएगा, सेकंड सी के साथ चला जाएगा। और ये वॉइड कॉन्ट्रैक्ट होते हैं, 2J में कहलाते हैं। ये वॉइड कॉन्ट्रैक्ट वो होते हैं जो शुरू में तो ओके थे, शुरू में तो एनफोर्सेबल थे, कोई प्रॉब्लम नहीं थी, लेकिन बाद में कोई एक ऐसी इम्पॉसिबिलिटी अकर हो गई, बाद में कोई ऐसी असंभवता हो गई या कोई कानून चेंज हो गया, तो अब उसको पूरा नहीं किया जा सकता। तो वो कॉन्ट्रैक्ट तो था लेकिन अब वो वॉइड कॉन्ट्रैक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा। तो जो 2H था वो बाद में जाके 2J में कन्वर्ट हो जाता है कभी कभार। ठीक है सर, तो इसका आंसर ए रहने वाला है सर। चलिए बिल्कुल आगे है answer. Next is the essential element of a valid contract is. Valid contract के लिए कंसीडरेशन होना चाहिए, प्रतिफल होना चाहिए, बिल्कुल सर। फ्री कंसेंट होना चाहिए, बिल्कुल। कंसेंसस होना चाहिए, मतैक्यता होनी चाहिए, बिल्कुल सर। ये सभी, बिल्कुल सभी, ये सारे के सारे एलिमेंट होने चाहिए, तब जाके आपका अग्रीमेंट एनफोर्सेबल होता है और वो वैलिड कॉन्ट्रैक्ट में कन्वर्ट होता है। ठीक है सर, चलिए next. State who is competent to contract. इसमें से बताइए कौन कॉम्पिटेंट है। एक पागल व्यक्ति, देखिए पागल व्यक्ति अनसाउंड माइंड का होता है, वो अनुबंध नहीं कर सकता। एक नाबालिग या माइनर, उसकी सर एज नहीं है, 18 से छोटा है वो, तो वो भी कॉन्ट्रैक्ट नहीं कर सकता। A person of sound mind बिल्कुल कर सकता है सर। और एक पर्दानशी महिला, पर्दानशी महिला ये बहुत पुराना कॉन्सेप्ट है, जनरली वो उसे पता नहीं होता कुछ भी, एक तरह से उसे डिस्क्वालीफाई कर रखा है क्योंकि उसके साथ अग्रीमेंट करना काफ़ी रिस्की भी रहता है। तो स्वस्थ दिमाग का व्यक्ति जो होता है, a person of sound mind, वो आराम से आपका अग्रीमेंट या कॉन्ट्रैक्ट कर सकता है। A invites B for his son's wedding. A अपने बेटे की शादी के लिए बी को आमंत्रित करता है, बी आमंत्रण स्वीकार भी करता है, शादी के लिए तो कौन मना करेगा। In this case there is a contract, there is an acceptance, there is an agreement और there is an offer. देखिए सर कॉन्ट्रैक्ट तो देखो ये बनेगा नहीं, है ना, कॉन्ट्रैक्ट तो नहीं बनेगा। उसने स्वीकृति दी है हाँ, और अग्रीमेंट बना है हाँ, तो ये सर अग्रीमेंट है, क्योंकि जब वो कार्ड लेके गया तो उसने एक तरह से ऑफ़र किया और सामने वाले ने कहा आएंगे और ज़रूर आएंगे, तो उसने एक्सेप्टेंस दे दी। तो ऑफ़र और एक्सेप्टेंस जो होता है वो अग्रीमेंट होता है। मैं ये नहीं कह रहा कि कॉन्ट्रैक्ट बन गया, ये आज के दिन में अग्रीमेंट तो हो ही गया, दोनों अग्री तो हो गए। हिंदी में देखो वर्ड होता है ठहराव, तो दोनों ने ठहरा तो लिया कि हाँ भाई आएंगे आएंगे, या दोनों ने अंडरस्टैंडिंग तो डेवलप कर ही ली कि भाई उस दिन शादी और शादी में आएंगे, तो समझ डेवलप कर ली, किसी बात पे ठहर गए, एग्री हो गए, अग्रीमेंट तो कर ही लिया। 17वां, in commercial and business agreement the intention of the parties to create legal relationship जो वाणिज्यिक और व्यावसायिक समझौते होते हैं उसमें वैधानिक संबंध बनाने के लिए पक्षकारों का इरादा माना जाता है। मतलब में अलग से बोलने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप एक बिजनेस में हैं और आप जो अग्रीमेंट करते हैं या करना चाहते हैं तो माना जाता है कि वो सीरियस होकर ही करना चाहते हैं, वो आपके लिए कोई हंसी मजाक का विषय नहीं होता। तो जो कमर्शियल और बिजनेस अग्रीमेंट है उसमें तो पार्टीज़ का जो इंटेंशन है वो अज्यूम कर लिया जाता है, मान लिया जाता है, अस्तित्व में माना जाता है। बाकी जो होते हैं ना social agreement, domestic agreement, political agreement, वहाँ पे आपको स्पेसिफिकली बताना होता है। बिजनेस में तो आप सीरियस होके ही बिजनेस करते हो, आप उन चीज़ों को मानते हो, आप उन वचनों को पूरा करेंगे, ऐसा माना ही जाता है। ठीक है। Next is which of the following statement are true. इनमें से क्या ट्रू है? फर्स्ट, ऑल वर्ड है, all illegal agreements are void, ठीक है, but all void agreements are not necessary illegal, बिल्कुल सही बात है। ठीक है, जो ठहराव अवैध हैं वो व्यर्थ होते हैं, लेकिन जो व्यर्थ होंगे वो अवैध होंगे ये ज़रूरी नहीं है। तो ये बिल्कुल ठीक बात लिखी है, तो फर्स्ट सही लिखा है। Past consideration is no consideration, गलत है। इंडिया में कंसीडरेशन तीनों तरह का हो सकता है, प्रेजेंट में भी हो सकता है, हो सकता है हम पास्ट में कंसीडरेशन दे चुके हों, वचन हमने बाद में लिया हो, तब अपन डिटेल में बाद में और पढ़ेंगे। और कंसीडरेशन फ्यूचर में भी हो सकता है। तो ये जो सेकंड स्टेटमेंट है वो गलत लिखा है। Consent obtained by fraud makes the agreement void, void नहीं सर, वॉइडेबल वर्ड होना चाहिए था। ये जो स्टेटमेंट लिखा है गलत है। आपको लगेगा कि सर किसी से अगर फ्रॉड करके हमने सहमति ली है तो फिर तो अग्रीमेंट वॉइड हो गया ना। वॉइड नहीं हुआ, वॉइडेबल हुआ। और social agreement are not enforceable in the court, ये भी सही है। ठीक है, तो इसमें पहला सही है और चौथा सही है, फर्स्ट एंड फोर्थ सही है। ठीक है, और अगर इसमें मान लो एक ही सही बोलता ना कि एक ही सही चुनो, तो फर्स्ट ज़्यादा सही है, क्योंकि सोशल अग्रीमेंट भी कभी कभी एनफोर्सेबल हो सकते हैं अगर पक्षकारों का बहुत इरादा हो तो। खैर इस तरह की बात अभी नहीं कही गई है और हमें तो वैसे भी नीचे ऑप्शन देख के पता लग रहा है दो बताने हैं। तो पहला स्टेटमेंट ट्रू है और चौथा स्टेटमेंट ट्रू है, बाकी दोनों दूसरा और तीसरा तो बिल्कुल गलत लिखे हैं। Next is which of the following is not a condition for the element of a valid contract. तो अब आपके वो जो कहें अनिवार्य तत्व होते हैं, अनिवार्य शर्तें होती हैं, उसमें बी जो है कि आपका उद्देश्य वैध होना चाहिए और प्रतिफल वैध होना चाहिए, ये बिल्कुल है। पक्षकार योग्य होने चाहिए, कॉम्पिटेंट होने चाहिए, बिल्कुल है। पक्षकारों की कंसेंट फ्री होनी चाहिए, स्वतंत्र सहमति होनी चाहिए, ये बात भी सही है। समझौते का रजिस्ट्रेशन हो ऐसी कोई ज़रूरत नहीं है। इवन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट तो कहता है कि ठहराव का लिखित में होना भी आवश्यक नहीं है। ठीक है, ये तो कह रहे हैं कि समथिंग ठहराव लिखित भी होगा, रजिस्टर्ड भी होगा, इतनी ज़रूरत नहीं है।
जो एसेंशियल एलिमेंट है उसमें रजिस्ट्रेशन की बात कहीं नहीं है, बाकी ये तीनों बातें हैं। ठीक है सर, अब अपन बिल्कुल लास्ट में आ चुके हैं, ये आखिरी क्वेश्चन रहने वाला है। Free consent is an essential element of a valid contract and the consent of a party is not free where it is obtained by undue influence, coercion, fraud, all of these, all of these. देखिए सर, अगर अनुबंध को वैध बनाना है तो पक्षकारों की न केवल सहमति होनी चाहिए बल्कि वो स्वतंत्र होनी चाहिए, फ्री कंसेंट होनी चाहिए। फ्री कंसेंट मतलब उसने दिल से सहमति दी हो। अगर आपने उसके ऊपर कोई इन्फ्लुएंस डाला, वो आपके प्रभाव में है, आपने इन्फ्लुएंस डाला, तो फिर वो कहीं कंसेंट फ्री नहीं रह जाती। या आपने उसको डराया, धमकाया, मारने पीटने की धमकी दी, कोर्जियन किया, तो वो भी फिर आपकी सहमति स्वतंत्र नहीं रह जाती। या आपने उसे फ्रॉड करके, बहला फुसला के, झूठे वादे दिखा के उसकी सहमति ली है, तो भी वो कंसेंट फ्री नहीं रह जाती। तो इन सभी मामलों में कंसेंट फ्री नहीं होती और ये जो कॉन्ट्रैक्ट होंगे वो आपके वॉइडेबल होंगे और 2I में इनको डिफाइन किया गया है। ठीक है सर, होप वीडियो आपके लिए यूज़फुल रहा होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कर सकते हैं जो एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं स्कूल लेक्चरर के लिए 100 वीडियोस की सीरीज़ बना रहा हूँ पूरी, तो बैक टू बैक आपके पास वीडियो आते रहें, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you very much.